टेंस ज़माने को कहते हैं। ज़माने तीन होते हैं, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर। पास्ट माजी यानी गुज़रा हुआ, प्रेजेंट हाल यानी मौजूदा, फ्यूचर मुस्तकबिल यानी आने वाला ज़माना। हर ज़माने की चार इकसाम होती हैं। पहली किस्म है इंडेफिनेट या सिंपल, यानी सादा जुमले होते हैं। दूसरी किस्म होती है कंटिन्यूस, यानी ये काम के जारी रहने को ज़ाहिर करते हैं। तीसरी किस्म को हम परफेक्ट का नाम देते हैं, परफेक्ट मुकम्मल को कहते हैं। और एक चौथी किस्म होती है जो कंटिन्यूस और परफेक्ट दोनों का मिक्सचर है, यानी मुकम्मल जारी, परफेक्ट कंटिन्यूस। तो हर टेंस की चार किस्में हैं, इंडेफिनेट या सिंपल, कंटिन्यूस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूस। उर्दू जुमले का लास्ट वर्ड टेंस बताता है और उर्दू जुमले का जो सेकंड लास्ट वर्ड है वो हमें टेंस की किस्म के बारे में बताता है। उर्दू जुमले के आखिरी लफ्ज़ से हमें ज़माने का पता चलता है और सेकंड लास्ट वर्ड से हमें ज़माने की किस्म का पता चलता है। उर्दू जुमले का आखिरी लफ्ज़ ये बताता है कि ज़माना कौन सा है, यानी प्रेजेंट का है, पास्ट का है या फ्यूचर का है। और जो उर्दू जुमले का सेकंड लास्ट वर्ड है वो टेंस की किस्म बताता है कि वो सिंपल या इंडेफिनेट है या कंटिन्यूस है या फिर वो किस्म परफेक्ट की है या फिर परफेक्ट या परफेक्ट कंटिन्यूस की है। तो उर्दू फ़िक्रात के आखिरी हरूफ से, यानी जो आखिरी लफ्ज़ है उससे हमें ज़माने का पता चलता है और जो उससे पहले वाला लफ्ज़ है उससे हमें ज़माने की किस्म का पता चलता है। तो सबसे पहले हम प्रेजेंट टेंस को डिस्कस करते हैं। प्रेजेंट सिंपल या इंडेफिनेट। वो ख़त लिखता है, ये प्रेजेंट सिंपल है। उसने ख़त लिखा, ये पास्ट सिंपल है। वो ख़त लिखेगा, ये फ्यूचर सिंपल है। ये सिंपल जुमले हैं। हम जुमलों को ज़्यादातर तीन कैटेगरीज में लेकर जाते हैं। उनमें जो सबसे पहली होती है वो अफर्मेटिव या पॉजिटिव है, यानी मुस्बत जुमले हैं। और दूसरी जो होती है वो नेगेटिव यानी मनफी जुमले हैं, जिसमें काम से इनकार होता है। और एक तीसरी किस्म है जिसको हम कहते हैं इंटरेक्टिव यानी सवालिया। अब सवालिया की भी मज़ीद दो किस्में होती हैं, एक होते हैं सिंपल इंटरेक्टिव और एक होते हैं डिटेल्ड इंटरेक्टिव। सिंपल इंटरेक्टिव वो होते हैं जिनका जवाब यस या नो हो सकता है या होता है, और डिटेल्ड इंटरेक्टिव जिनका दूसरा नाम डबल इंटरेक्टिव भी होता है, उनका जवाब यस या नो नहीं होता, उनका आंसर डिटेल में होता है। इस वजह से हम उन्हें डिटेल्ड इंटरेक्टिव बोलते हैं। मसलन अगर मैं बोलूं आर यू अ स्टूडेंट, क्या आप तालब इल्म हैं, तो आप इसका जवाब यस या नो दे सकते हैं, तो इसका मतलब ये सिंपल है। और अगर मैं पूछूं व्हाट इज़ योर नेम, तो इसका जवाब यस या नो नहीं हो सकता, आपने इसका आंसर डिटेल में लिखना होता है, तो इस वजह से ये डबल इंटरेक्टिव या डिटेल्ड इंटरेक्टिव है। तो सबसे पहले हम सिंपल सेंटेंसेस को डिस्कस करते हैं। वो ख़त लिखता है, ये प्रेजेंट सिंपल है। उसने ख़त लिखा, ये पास्ट सिंपल है। वो ख़त लिखेगा, ये फ्यूचर सिंपल है। वो ख़त लिखता है, ये अफर्मेटिव या पॉजिटिव सेंटेंस है। वो ख़त नहीं लिखता है, ये नेगेटिव सेंटेंस है। क्या वो ख़त लिखता है, ये सिंपल इंटरेक्टिव है क्योंकि इसका आंसर यस या नो हो सकता है। और वो ख़त क्यों लिखता है या कैसे लिखता है या कब लिखता है, डिटेल्ड इंटरेक्टिव है क्योंकि इसका आंसर यस या नो नहीं हो सकता। वो ख़त लिखता है, ये प्रेजेंट सिंपल है, है शो कर रहा है कि ये काम जो है वो प्रेजेंट में हुआ है। उसने ख़त लिखा, लिखा शो कर रहा है कि ये काम माजी में हुआ है, तो ये पास्ट है। और वो ख़त लिखेगा, गा शो कर रहा है कि ये काम फ्यूचर में, मुस्तकबिल में होना है। इसी तरह सिंपल के बाद एक किस्म आती है कंटिन्यूअस, जारी को कहते हैं, जिसमें कोई काम जारी हो। वो ख़त लिख रहा है, ये काम प्रेजेंट में जारी है, तो इस वजह से क्या हुआ, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस। वो ख़त लिख रहा था, ये काम पास्ट में जारी था, तो इसका मतलब ये पास्ट कंटिन्यूअस है।
वो ख़त लिख रहा होगा, ये फ्यूचर कंटिन्यूअस है, यानी कोई काम मुस्तकबिल में जारी रहेगा। उसने ख़त लिख लिया है या वो ख़त लिख चुका है, ये प्रेजेंट परफेक्ट है। अब हम परफेक्ट डिस्कस करते हैं। परफेक्ट ज़ाहिर करता है कि काम मुकम्मल हो गया है। अगर काम प्रेजेंट में मुकम्मल हुआ है तो वो प्रेजेंट परफेक्ट, पास्ट में मुकम्मल हुआ था तो पास्ट परफेक्ट, और अगर मुस्तकबिल में मुकम्मल होना है तो फ्यूचर परफेक्ट। वो ख़त लिख चुका है या उसने ख़त लिख लिया है, बात एक ही है, तो ये कौन सा हो गया? प्रेजेंट परफेक्ट। वो ख़त लिख चुका था या उसने ख़त लिख लिया था, ये पास्ट परफेक्ट है। उसने ख़त लिख लिया होगा या वो ख़त लिख चुका होगा, ये फ्यूचर परफेक्ट है। इसके बाद चौथी और आखिरी किस्म होती है परफेक्ट कंटिन्यूअस, यानी मुकम्मल जारी। इसमें टाइम का भी इस्तेमाल होता है और उर्दू फ़िक्रात के आखिर में उसी तरह रहा, रही या रहे ही आता है और लास्ट वर्ड जो है वो टेंस को ज़ाहिर करता है। जैसे हमने पहले डिस्कस किया था कि वो ख़त लिख रहा है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, तो यह जुमला इस तरह होता कि वो सुबह से ख़त लिख रहा है, तो ये जुमला पास्ट कंटिन्यूअस का नहीं बल्कि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का होगा, क्योंकि इसमें टाइम आ गया है। सुबह से, दोपहर से, शाम से, दो घंटों से, पंद्रह मिनट से, कई सालों से, पिछले दो महीनों से, तो ये टाइम शो कर रहे होते हैं। तो पॉइंट ऑफ टाइम के लिए हम सिंस लगाते हैं और पीरियड ऑफ टाइम के लिए हम फॉर लगाते हैं, यानी since morning, since evening, since night, since yesterday, since 1960। इसी तरह फॉर जो है वो पीरियड ऑफ टाइम के लिए लगाते हैं, जैसे for a long time, for many years, for two hours. तो पॉइंट ऑफ टाइम के लिए सिंस और पीरियड ऑफ टाइम के लिए हम फॉर का इस्तेमाल करते हैं। वो सुबह से ख़त लिख रहा है या वो दोपहर से ख़त लिख रहा है या वो शाम से ख़त लिख रहा है, ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है। वो सुबह से ख़त लिख रहा था, ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस है, और वो सुबह से ख़त लिख रहा होगा, ये फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है। अब हम आखिर में बात करते हैं टेंस के हवाले से, जुमले के बारे में। हर जुमले के चार हिस्से होते हैं, सब्जेक्ट, वर्ब, ऑब्जेक्ट या फिर एक्सटेंशन। यानी कोई जुमला है।
वो रोज़ाना क्रिकेट खेलते हैं। इसमें वो सब्जेक्ट है, खेलते हैं, खेलना जो है वो वर्ब है, क्रिकेट जो है वो ऑब्जेक्ट है, और रोज़ाना जो बाकी सा रह गया है जुमले में वो एक्सटेंशन है। एक्सटेंशन कहते हैं इजाफी हिस्से को, यानी जुमले का सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट फ़ाइल को कहते हैं, यानी डूअर, यानी काम करने वाला, और वर्ब कहते हैं फेल को, यानी काम को बोलते हैं। और ये जुमले का सबसे इम्पोर्टेंट हिस्सा होता है। इंग्लिश में एक लफ्ज़ का भी सेंटेंस बन सकता है, लेकिन वर्ब के बगैर सेंटेंस नहीं बनता। तो ऑब्जेक्ट मफूल को कहते हैं, यानी जिस पर काम किया जाए, और उसके बाद जुमले का जो बाकी हिस्सा है उसे हम एक्सटेंशन बोलते हैं।